Good morning friends, my name is Pramod और आपका स्वागत है आपके अपने इस चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो जनरली एग्जाम में पूछ सका, पूछा जा सकता है। ठीक है जी हाँ, मैं बात करने वाला हूँ कि कैसे हम पैराग्राफ को राइट करते हैं। मान लीजिए एक बायोडाटा आपको एग्जाम में दे दिया हो, जैसे कि यहाँ saba anjum का बायोडाटा दिया है और उसके बारे में कुछ डिटेल्स है, जैसे कि बॉर्न कब पैदा हुई थी, कहाँ पैदा हुई थी, जैसे कि यहाँ भोपाल और मध्य प्रदेश दिया हुआ है। उनके माता-पिता कौन थे, मदर फादर की डिटेल दे दिया गया है। ऑक्यूपेशन, ऑक्यूपेशन का मतलब क्या होता है, व्यवसाय को बोलते हैं। एक्चुअल में वो, वो क्या करती हैं, ये, ये जानकारी वो पूछा जाता है। ठीक है, जॉब, किस जॉब में है, कौन से कार्य को करती है, ये है। लिव्स मतलब कहाँ रहती है, और गेम्स, चूँकि एक प्लेयर थी, एक हॉकी प्लेयर थी, तो इन्होंने बहुत सारे गेम्स में पार्टिसिपेट किए होंगे, तो वो गेम्स की डिटेल दी गई है कि कौन-कौन से गेम्स में इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। साथ ही साथ अवार्ड्स, स्वाभाविक सी बात है एक प्लेयर है तो कुछ अवार्ड्स भी जीते होंगे, तो वो अवार्ड्स की डिटेल यहाँ आपको ऊपर में दिखाई देंगे कि गुंडाधुर अवार्ड है, अर्जुना अवार्ड है, पद्मश्री अवार्ड है, उन सारे के डि-, उन सारे वे सारे डिटेल जो है इस सारे इसमें बायोडाटा में कंप्लीट है। आइए, क्या हम इन डिटेल्स को यूज़ करके क्या हम एक अच्छा पैराग्राफ लिख सकते हैं, क्या एक सिंपल पैराग्राफ लिख सकते हैं, ताकि एक कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा भी इन डिटेल्स को, बेसिक डिटेल को यूज़ करके, आप एडवांस में आप तो बहुत अच्छे अपने वर्ड्स अगर आप यूज़ कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन क्या हम बेसिक, अ, नॉलेज के साथ क्या हम डिटेल्स को यूज़ करके पैराग्राफ लिख सकते हैं? तो चलिए हम उसको देखते हैं। देखिए, सबसे पहले जब भी अगर तारीख जन्म का होगा तो तारीख को बताने के लिए हम ऑन प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने ऑन का यूज़ किया हुआ है। ठीक है, जगह को बताते हैं तो छोटी जगह के लिए हम एट और बड़ी जगह के लिए हम इन का यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। saba anjum was born on, यहाँ देखिए तारीख के पहले मैंने क्या लगाया, ऑन लगाया, on April 12 1985 at Bhopal in Madhya Pradesh. ठीक है, तो ये फर्स्ट हो गया। मदर और फादर को हम पेरेंट्स भी बोलते हैं। ठीक है, चूंकि ये लड़की है तो उसके जो पेरेंट्स होंगे, उसके पिता, माता पिता के जोड़े को पेरेंट्स बोलेंगे। हर पेरेंट्स नेम आर, उनके माता पिता का नाम क्या था, नाम क्या है, ठीक है, फरीदा बेगम एंड रफीक बख्श। ठीक, तो ये डिटेल भी क्लियर हो गई, फरीदा बेगम और रफीक बख्श, इन दोनों को कंबाइन रूप से हम, आ, पेरेंट्स नेम में हम इंक्लूड कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी है।
थर्ड डिटेल है उनका ऑक्यूपेशन क्या है, हॉकी प्लेयर। हॉकी प्लेयर है तो she is a famous hockey player, वह एक प्रसिद्ध हॉकी प्लेयर थी, प्लेयर हैं, ठीक है, वह एक प्रसिद्ध हॉकी प्लेयर हैं, वह अभी भी खेलती हैं, किसी न किसी इवेंट में भाग लेती हैं, इसलिए इसका प्रयोग किया हूँ ना तो मैं वाज लगा सकता था, ठीक है। साथ ही साथ अब हॉकी प्लेयर थी तो उनको गवर्नमेंट ने, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की तरफ से एक, अ, पोस्ट भी ऑफर की गई है, DSP, deputy superintendent of police. तो यहाँ हम उस डिटेल को भी यूज़ कर सकते हैं। She is a deputy superintendent of police at Durg, वह डीएसपी है दुर्ग में, ठीक। तो ये डिटेल भी हमारी क्लियर हो गई। फिर कहाँ रहती है, तो शी लिव्स इन दुर्ग। कहाँ रहती है, तो वो दुर्ग में रहती है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं शी लिव्स इन दुर्ग। अब देखिए, she participated many events such as C W C Commonwealth Games, ठीक है, सी डब्ल्यू जी है ये, सी डब्ल्यू जी कॉमनवेल्थ गेम्स है, तो ये जी है, समझिए पेन नहीं चल रहा है, ठीक है। तो C W C, C W C, C W G Commonwealth Games है, वो यहाँ आ गया, कॉमनवेल्थ गेम्स सी डब्ल्यू जी, ठीक है। तो यहाँ देखिए गेम्स की डिटेल है, सी डब्ल्यू जी गेम्स है, कॉमनवेल्थ गेम्स है, मैनचेस्टर में जो हुआ था, एशिया कप 2004 न्यू दिल्ली में हुआ था, एशियन गेम्स 2006 दोहा में हुआ था। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, सी पार्टिसिपेटेड, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था मैनी इवेंट्स, बहुत सारे इवेंट्स में, सच एस जैसे कि C W G Commonwealth Games 2002 Manchester, Asia Cup 2004 New Delhi, Asian Games 2006 Doha, ठीक है। तो ये डिटेल भी हमारी क्लियर हो गई। अब लास्ट है अवार्ड्स का। अवार्ड्स में अगर देखते हैं तो हम ऐसा बोल सकते हैं शी हैज़ बीन अवार्डेड, उनको बहुत सारे अवार्ड से नवाजा गया है। वेरियस अवार्ड, बहुत सारे अवार्ड से, सच है जैसे कि गुंडाधुर स्पोर्ट्स अवार्ड, अब यहाँ नाम लिख दो Gundadhur sports award, Arjuna award 2013 and Padmashri award 2014, ए, सॉरी 15, 2015। तो इस तरह से ये जो कंप्लीट जो डिटेल है, क्या एक बायोडाटा को लेकर हम छोटे-छोटे सेंटेंस बनाकर एक पैराग्राफ हम आसानी से लिख सकते हैं। आई होप इससे आपको आइडिया मिल गया होगा। इससे रिलेटेड अगर कोई भी, आ, दूसरा भी अगर बायोडाटा आएगा तो उसको आप ऐसे ही आराम से बना सकते हैं।